हेलो स्टूदेंस आई होब यू ओल आर गुड टूड़ वी बिल स्टार्ट अर लेस्न नंबर वन डाइवर्स्टी इन इंदिया चीक है चीक है चीक है चीक है उसके अंदर अलग लग स्टेट्स की तरफी चले उसमें क्या है हमें अलग लग चीजे देखने को मिलेगी कैसे हर एक स्टेट है उनकी फूड हैपिट्स अलग होएंगी है ना क्लोधिंग उनके कप्रे डाले का स्टाइल अलग होएगा तो डाइवर्स्टी में जैसे आप अपने पापा और आपकी थिंकिंग ही लगा लो वह सभी क्या है की थोड़ प्रसेस अलग होएगी आपका एक्क हमारे इंडिया में हमें क्या देखने को मिलती है यूनटी यानिकी एकता देखने को मिलती है इंडिया इस डाइवर्स नीशन विद्धा व्राइट्टी ओफ ट्राइशन एंड कल्चर कहते इंडिया इस डाइवर्स नीशन भारत विभिंता भरा देश है अलगलग परंप् को प्रेक्टाइस किया जाता है मानना जाता है we also celebrate many festivals आपा वैसी लग लग festival celebrate करते है like holy, dawali, dushara, eid besides national festival इसके साथ हमारे राष्ट्रिया त्युहार भी बनाए जाते हैं apart from all the differences इतना अलग and varieties बरकार होने के बाप चुद भी we share a common bond and values with each other हमारा एक दूस्टे के प्रती क्या है लगाफ इस लगाफ का कारण के था Indian Constitution United us all कैते हमारी भारती सविधान ने हमें एक तामी रखा हुआ है we are proud to be our largest democracy in the world हमी proud है कि हम इस लोग तंतर का एक हिस्सा है ठीक है जी जो हमारा सविधान है वो हमारे अधिकारों की क्या करता है रक्षा करता है और हमारे अधिकारों को भढ़ावा भी देता है और कोई भी इस कानून से उपर नहीं है सभी हमारे देश के जो कानून है उसकी क्या करते है रिस्पेक्ट करते हैं फेले आपको हम इसके में करेंगे जोग्रफीकल फीचर्स यानि कि भुंगोलिक विशेष्टां के अधार पर ही हमारे देश के अंदर लोगों की फूड, क्लोथ, इतिंग हैबिट्स, सब कुछ डांस, सब कुछ हमें अलग लग देखने को मिलता है इन अलग लग चीजों को देखने हुए कि हमारे देश के अंदर एक ना देखने को मिलती है फिर्स्टी नाव विल डिस्कॉस अबाउट जोग्रफीकल फीचर्स